तो हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का फैक्स विदवित पाठक में यूपी में ये चीजे मिलने जा रही है बिल्कुल फ्री जल्द होने वाली है इसकी घोशना आपको दादे हफते भर में आपको इसका लाब मिलेगा क्या है सरकार का नया निर्दियस जराब इस बात को ध्यार से समझें क्योंकि यूपी में योगी सरकार एक्टिब मोड पे है लगातार कुछ न कुछ नय फैसले लेते जा रही है आपको पता होगा को उत्तर प्रदेश में सरकार गठन के बाद योगी आदितनात एक दम एक्टिब मोड में आ गए है हर दिन कोई ने कोई एक नया फैसला लेते हैं जिससे जनता को सीधा लाब उसको मिल सके तो सूत्रों का दावा है कि अगले सप्ताह योगी सरकार कई चीजे योपी में फ्री करने वाले है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए अगर आप उत्तर प्रदेश के हैं तो जानेंगे इस वीडियो में हम बताएंगी इस वीडियो में आपको सारी जानकारियां बने रहे गांत तक तो चलिए सुरू करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं उत्तर प्रदेश में सरकार गठन के बाद योगी एक दम एकसर मोड में आ गए हैं इस बार उत्तर प्रदेश में सिर्फ बिजली ही नहीं बलकि ये 5 चीजे बिल्कुल फ्री होंगी तो मुक्मंतियोग अदितनाथ ने अपने हर चुनावी रैली में गरीवों को होली में मुफ्त गैस लेंडर देने का बड़ा वाता किया था भाजपा भले ही इस वादे को होली से पहले पूरा नहीं कर सकी लेकिन पूरी उमीद है कि अब इस वादे पर जोर दिया जाएगा सीनियर सिडिजन महिलाओं के लिए मुफ्त बस यात्रा यानी जो साठ साल या उससे अधिकुम्र की महिलाए हैं उनको साधारर से लेकर इसी बसों में उत्र सफर का तोफ़ा दिया जाएगा इसको लेकर सरकार ने कवायत सुरू कर दी है बजट भी तैयार हो गया है और उत्रप्रदेश सणक परिवान निगम ने इसको लेकर सरवे भी कर लिया है वही पर उत्रप्रदेश में किसानों को मुफ्त बिजली देने के वादे पर सरकार का ध्यान है हालाकि सरकार ने किसानों की बिजली का रेट आधा तो कर दिया है लेकिन गोशना पत्र में ट्यूब बिल के बिल पूरी तरह से माफ करने को कहा गया था अगर भाजपा अपने इस वादे को पूरा करती है यानि योगी सरकार इस वादे को पूरा करती है तो किसानों को सी चाई के लिए मुफ्त बिजली देने वाला या देश का छठा राज बन जाएगा और इसके साथ ही कॉलेज की छात्राओं को मुफ्त स्कूटी देने का भी वादा अपने गोशनापत में किया था सरकार इसके बारे में हफते भर में जल्द ही फैसला लेगी साथ ही आपको दादे युवाओं को दो करोन टैबलेट स्मार्टफोन और लैप्टाप देने का वादा जो किया है उसके लिए सरकार ने बजट तयार कर लिया है और उसके बार नए लोगों को टेंडर दिया जाएगा जिससे कि वो सही समय पर पूरी आपड़ती कर पाएं जिससे कि बच्चों को टैबलेट स्मार्टफोन दिया जाए तो आपको टादेकर आप यूपी के चात्र हैं बारवी पास हैं ग्रेजुएशन में एड़िशन कराया है तो लगबगग 2 करोर स्मार्टफोन टैबलेट 5 साल में बाठे जाएंगे यानि हर साल लगबग 40 से 50 लाग टैबलेट स्मार्टफोन बच्चों को दिया जाएगा वही पर मुफ्त स्कूटी के लिए भी बड़ा वादा किया है जो पूरा होगा मेधावी छात्रों को मुफ्त स्कूटी यूगी सरकार देगी गैसलेंडर बुक किया है तो आपको उसका पैसा मिलेगा एक साल में दो फ्री गैसलेंडर है तो दो बार आपके खाते में पैसा पूरा गैसलेंडर का आएगा इसके साथ ही जो फ्री स्कूटी का बादा है वो भी सरकार पूरा करेगी और किसानों को फ्री बिजली मिलेगी ऐसी ही जानकारी के लिए आप हमारे साथ जुड़े चैनल को सब्सक्राइब करें जैसे ही कोई लेटिस्ट अपडेट नहीं जानकारी आएगी तो आपको उसके बारे में भी बताया जाएगा फिलाल के लिए इतना ही मिलते के लिए वीडियो में अपडेट के साथ तब तक के लिए धन्यवाद